जिनकी आंखों में सपने चुभते हैं, जिनकी आंखों में सपने चुभते हैं, उन्हें नींद कहाँ आती है। जिसमें कुछ करने की आग होती है, जिसमें कुछ करने की आग होती है, दुनिया की बातें उसे कहाँ जलाती हैं। जिसे असफलता का भय नहीं, जिसे असफलता का भय नहीं, सफलता उसी के कदमों में गिर जाती है। बेपरवाह है जो कि लोग क्या कहेंगे, बेपरवाह है जो कि लोग क्या कहेंगे, कामयाबी उसी के सर ताज पहनाती है। जिनकी आंखों में सपने चुभते हैं उन्हें नींद कहाँ आती है। जिस पर उसके इष्ट और गुरुदेव की कृपा हर चुनौती भी उसे आगे बढ़ाती है। जिसे बिना रुके कर्म करने की आदत हो, जिसे बिना रुके कर्म करने की आदत हो, किस्मत भी ऐसे इंसान के सामने झुक जाती है। सपने तेरे, उसे पूरा करने की जिम्मेदारी भी तेरी है। कभी परिस्थिति, कभी लोग, कभी रुकावट, इन्हें दोष देना बंद कर। कभी परिस्थिति, कभी लोग, कभी रुकावट, इन सबको दोष देना बंद कर। क्योंकि समय उसी का बदलता है, क्योंकि समय उसी का बदलता है जिसे घड़ी की टिक-टिक सुबह शाम भगाती है। जिनकी आंखों में सपने चुभते हैं उन्हें नींद कहाँ आती है। जय शनिदेव, जय श्री कृष्णा। ये कुछ पंक्तियां लिखी है मैंने आपके लिए ताकि आपके अंदर पूरे दिसंबर महीने आग लगी रहे, कुछ ना कुछ अच्छा करते रहो और चुनौतियों से कभी ना घबराओ। 2023 जाते समय आपको क्या सौगात देके जाएगा, कौन सा उपहार देगा, यही आज हम राशिफल में जानेंगे। So let's get started. पहले जानेंगे दिसंबर महीने में कौन से विशेष त्योहार हैं। 5 दिसंबर को काल भैरव जयंती और कालाष्टमी पड़ेगी, जिस दिन काल भैरव का पूजन किया जाएगा। 8 और 9 दिसंबर को एकादशी का व्रत रहेगा। 17 दिसंबर को विवाह पंचमी मनाई जाएगी, जहां भगवान श्री राम माता सीता की जो मैरिज एनिवर्सरी है उसको सेलिब्रेट किया जाएगा। 22 दिसंबर को गीता जयंती है। 22 और 23 को एकादशी भी पड़ेगी। 26 दिसंबर को दत्तात्रेय जी की जयंती है, उनका जन्म दिवस है और 26 दिसंबर को मार्गशीर्ष पूर्णिमा प्रारंभ होगी और व्रत भी पूर्णिमा का इसी दिन पड़ेगा। और 31 दिसंबर को विशेष आमंत्रण है आप सभी के लिए, नौग्रह शांति महायज्ञ का आयोजन होगा। इस दिन नौग्रह देवताओं को प्रसन्न करने के लिए कम से कम 5 ब्राह्मण हमारे यहाँ एकत्र होंगे और एक पंडाल लगा करके हम पूरा एक भव्य तरीके से यज्ञ का आयोजन करेंगे, जिसे महायज्ञ कहते हैं। और वहां आप अपने सभी जो ग्रह आपको सता रहे हैं, परेशान कर रहे हैं, उन सभी को आप शांत कर सकते हैं अपने और अपने परिवार के नाम से आहुति देकर।
सबसे बेस्ट तो यही है कि आप स्वयं आए, अपने नाम से आहुति प्रदान करें। जो लोग नहीं आ सकते हैं वो सभी ऑनलाइन हमारा जो नंबर स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है उस पर संपर्क कर सकते हैं, अपने मुखिया का नाम भेज सकते हैं ताकि हम आपके नाम से नौग्रह शांति के यज्ञ में आहुति प्रदान करें। उस दिन पूरे दिन भंडारे की आयोजन होगा और साथ में नौग्रह कथा, इसका विशेष प्रारंभ उस दिन से मैं करूंगी। कहते हैं नौ ग्रह देवताओं की कथा जो भी मनुष्य सुनता है, केवल वो ही नहीं, उसका परिवार ही नहीं, उसकी सात पीढ़ियां तर जाती हैं। यानी कि आपके गृह में, आपके घर में ग्रह क्लेश कभी नहीं होगा, ग्रहों की समस्याएं नहीं आएंगी। नौ ग्रह देवताओं की कथा सुनने से हमारे जीवन में सुख शांति का उदय होता है और हमारे ही नहीं, हमारे पीढ़ियों में अगर कोई दोष चला आ रहा है तो उसकी निवृत्ति होती है। तो वो भी शाम के समय कथा का आयोजन होगा। जो लोग आ सके स्वयं आकर के मुख्य यजमान बन के इस कथा का श्रवण करें। जो नहीं आ सकते यूट्यूब के माध्यम से लाइव इस कथा को सुन सकते हैं। चलिए अब जानते हैं दिसंबर के महीने में कौन से ग्रह फेरबदल करेंगे, कौन से कौन सी राशि में प्रवेश करेंगे, उनका असर आप पे क्या होगा, चलिए जानते हैं। सूर्य जो है वो वृश्चिक राशि में रहेंगे और 16 दिसंबर को धनु राशि में प्रवेश कर जाएंगे। चंद्रमा जो है मंथ के स्टार्ट में 1 दिसंबर को कर्क राशि में होंगे, अपनी राशि में होंगे और गोचर करते हुए बिल्कुल महीने के एंड में सिंह राशि में प्रवेश करेंगे। मंगल जो है वो वृश्चिक राशि में 28 दिसंबर तक बने रहेंगे और 28 दिसंबर को धनु राशि में प्रवेश कर जाएंगे। बुध जो है वो धनु राशि में प्रवेश करेंगे, लेकिन यहाँ पर वक्री हो जाएंगे, तो इसीलिए वापस वृश्चिक राशि में आ जाएंगे। तेरह दिसंबर को वक्री हो रहे हैं बुध और 2 जनवरी तक वो वक्री बने रहेंगे। बृहस्पति जो है वो मेष राशि में ही बने रहेंगे, अभी ये वक्री है। 31 दिसंबर को ये मार्गी हो जाएंगे, 4 सितंबर से ये वक्री हुए थे। शुक्र जो है वो वृश्चिक राशि में रहेंगे दिसंबर के महीने में। शनि कुंभ राशि में ही बने रहेंगे, कुंभ राशि में मार्गी शनि चल रहे हैं। राहु मीन राशि में और केतु जो है वो कन्या राशि में बने रहेंगे। ये जो राशिफल है ये आपके चंद्र राशि पर आधारित है और अगर आपको अपनी जन्म कुंडली की राशि नहीं पता है तो ऐसी स्थिति में नाम राशि से भी आप इस राशिफल को देख सकते हैं पूरा, क्योंकि एक कॉमन राशिफल है। लाखों लोग हमारे चैनल पे इस राशिफल को देखते हैं अपने आने वाले भविष्य की जिज्ञासा को जानने के लिए कि क्या होने वाला है। तो जरूरी नहीं है कि सारा का सारा राशिफल आप पे सटीक बैठे, हाँ बहुत से लोगों पे सटीक भी बैठेगा, लेकिन अगर नहीं बैठ रहा है सटीक तो बिल्कुल परेशान मत होइए, कोई ना कोई मैसेज आपके लिए जरूर होगा जो भगवान ने आपको ये वीडियो दिखाया है और इस वीडियो को यहाँ तक कि आप देख रहे हैं। इसके अलावा कोई भी समस्या है, निशुल्क हम सेवा करते हैं। मेरा तो पूरा जीवन ही सेवा में समर्पित है। निशुल्क जन्म कुंडली देखते हैं, हर गुरुवार को दिल्ली में आप आ सकते हैं। और अगर आप कुंडली नहीं दिखाना चाहते, कोई समस्या आपकी है तो उसके लिए भी हम मंत्र सिद्ध करके नारियल देते हैं। आप सवा मीटर लाल कपड़े में उसे बांध के लाएं, हम आपको सिद्ध करेंगे। भगवान की ऐसी कृपा है, जो भी दरबार में आता है ग्यारह बार के अंदर उसकी इच्छाएं जरूर पूरी होती हैं। वृषभ राशि वालों, दिसंबर का महीना जो आपके लिए है, दिसंबर का महीना एक चेंज का टाइम है। बहुत समय से जो चेंज एक्सपेक्ट कर रहे हैं, आपको बहुत समय से ऐसा लग रहा है जैसे कुछ लाइफ में बदल ही नहीं रहा, कुछ चेंज ही नहीं हो रहा है, सब कुछ बिल्कुल एक सरीका सा होता जा रहा है। तो वो चेंज का टाइम आपके लिए दिसंबर लेकर के आने वाला है। दिसंबर में कुछ पुरानी जिस तरह की एनर्जी आपकी थी, आप भी जिस तरीके से आपका आउटलुक था लाइफ का, वो चेंज दिसंबर के महीने में होगा। आप बदलोगे, आपके हालात बदलेंगे और उस हालात को बदलने की वजह से उसकी जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं, जो रिजल्ट्स हैं, वो सब बदलेगा। तो एक अच्छा समय है, एक ऐसा पैटर्न जो बहुत समय से चल रहा था आपका, वो पैटर्न टूटता हुआ दिखाई दे रहा है। तो change is always for better, तो ये चेंज आपके लिए है। इसमें आपके लिए अच्छा समय भी महीने के बीच में बात करूं तो आएगा। एक ऐसा समय जहां आप काफ़ी फेमस हो सकते हैं, काफ़ी लोगों के बीच में आपका उठना बैठना हो सकता है। अगर हायर पोजीशन के लिए आप ट्राई कर रहे हैं, जॉब चेंज के लिए ट्राई कर रहे हैं, तो किसी बेटर जगह आप जा सकते हैं। आपको थोड़ा सा स्ट्रांग बनना पड़ेगा, बोल्ड बनना पड़ेगा और अपने लिए काम करना पड़ेगा। अपनी जो भी इच्छाएं हैं उसकी पूर्ति के लिए आपको खुद जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी। अगर आप कोई मैरिज रिलेटेड प्रपोजल देख रहे हैं, आप सोच रहे हैं कि हमारे लिए कोई अच्छा रिश्ता है, तो उसके लिए भी मुझे आप ही काम करते दिखाई दे रहे हैं। आप एक्टिवली अपने लिए प्रोफाइल बनाएंगे, अपने लिए एक्टिवली आप उन प्रोफाइल्स की गो थ्रू करेंगे, फिर उसमें से शॉर्टलिस्ट करेंगे। कुछ लोगों के लिए ऐसा भी दिखाई दे रहा है। तो ये जो दिसंबर का महीना है आपके लिए कहीं ना कहीं बहुत स्ट्रेंथ लेके आ रहा है, आपके लिए एक प्लेफुलनेस लेके आ रहा है। आपको काफ़ी हंसी मजाक की जो एनर्जी होती है, जो नएपन की जो एनर्जी होती है, आपने सोचा ना कभी भी हम अगर किसी नई जगह जाते हैं तो हमारा मन जो है पुरानी चीज़ें एकदम हम भूल जाते हैं, हमारी जो लाइफ में जो चीज़ें चल रही है वो हम भूल जाते हैं और उस नए एनवायरनमेंट की वजह से हम बहुत ज़्यादा ही खुश अपने आप को महसूस करते हैं। तो ये दिसंबर का महीना इस तरह की एनर्जीज आपके लिए लेके आ रहा है कि बच्चों जैसी खुशी आपको महसूस होगी। कुछ लोग ज़ू घूमने जा सकते हैं, मुझे ऐसा दिख रहा है। कुछ अपने घर में पेट्स लेकर के आ सकते हैं, कुछ जो है पेट के किसी फाउंडेशन वगैरह से जुड़ के वहाँ दान वगैरह भी कर सकते हैं, या पेट्स के ऊपर कुछ खर्चा कर सकते हैं पेट्स को ग्रूम करने के लिए, या उनके साथ खेलने वगैरह के लिए आप टॉयज ले सकते हैं, ऐसा दिखाई दे रहा है।
गुरु माँ को मेरा कोटि कोटि नमन। मैं ये कहना चाहूँगी, मैं जब से इनके साथ जुड़ी हूँ मुझे बहुत ही गुस्सा आता था, लेकिन इनके साथ जुड़ने के बाद मेरा गुस्सा तो शांत हुआ ही, मेरे कैरियर में भी ग्रोथ हुई। मैं इनका जितना धन्यवाद करूं उतना ही कम है, सच में।
हाँ जी, मैं ग्रेटर नोएडा से आई हूँ। गुरु माँ के, मैं यूट्यूब के द्वारा गुरु माँ के पास आई थी पिछली बार, और मेरे घर में बहुत सारी फैमिली प्रॉब्लम थी जो गुरु माँ के यहाँ पे आने पर सॉल्व हो चुकी हैं। मैं उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, बार बार धन्यवाद करना चाहती हूँ। यहाँ पे आके मुझे बहुत अच्छा लगता है, मन को बहुत शांति मिलती है। ऐसा लगता है जैसे गुरु माँ साक्षात भगवान का ही रूप है। कोई शुल्क नहीं लगता, कोई पैसे नहीं लगते, बहुत ही अपनी मर्जी से आप कुछ भी दे सकते हैं, लेकिन माँ की तरफ से कोई शुल्क नहीं है, फ्री में।
शेयर मार्केट में अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो एक अच्छा समय है, इन्वेस्टमेंट के पर्पज से अच्छा है। जहां भी आपको लगता है कि रिस्क लेना है, रिस्क लेने का समय है, आप रिस्क ले सकते हो, क्योंकि कैलकुलेटेड आपका रिस्क होगा और रिस्क से आपको पैसे की प्राप्ति ज़रूर होगी। कुछ नया शुरू करना चाहते हैं उसके लिए भी बहुत अच्छा है। कोई व्यापार सोच रहे हैं स्टार्ट करने के लिए दिसंबर का महीना बहुत अच्छा है, इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत अच्छा है। पुरानी सारी एनर्जीज आपकी जाती हुई दिखाई दे रही है, पुरानी सारी जो चीज़ें, जो थॉट पैटर्न या आपका जो हैबिट थी वो भी जाती दिखाई दे रही है। कुछ लोगों के लिए अच्छा रेजोल्यूशन भी आप लेते दिखाई दे रहे हो, अपने फिटनेस पे काम करते दिखाई दे रहे हो। कुछ लोग अपने कहीं ना कहीं जो बुराइयां हैं, जो बुरी हैबिट्स हैं, उस पर विशेषकर आप काम करेंगे दिसंबर के एंड में और एक रेजोल्यूशन लेंगे कि अगले साल से हमें अपने अंदर ये चेंज लाना है। और ऐसा नहीं कि दो चार दिन के लिए आप ये चेंज लाओगे, ये चेंज आप परमानेंटली अपने अंदर ला पाओगे। बहुत से लोग, अगर आप बहुत ओल्ड हैबिट से परेशान थे, कुछ लोग मुझे सिगरेट स्मोकिंग वगैरह जो है वो क्विट करते हुए दिखाई दे रहे हैं, तो उससे अगर परेशान थे, या कुछ लोग शो ऑफ की आदत से परेशान हो रहे थे अपने कि ये हम क्या कर रहे हैं, क्यों हम फालतू खर्चा कर रहे हैं शो ऑफ पे, तो वो भी चेंज होता मुझे दिखाई दे रहा है। तो आपके लिए बहुत अच्छा समय है कि आप पुरानी ओल्ड बैड हैबिट्स को रिमूव करेंगे और अच्छी कोई नई हैबिट्स अपने लिए डालेंगे। कुछ लोग क्रिएटिव फील्ड में जाते हुए दिखाई दे रहे हैं या फिर कुछ क्रिएटिव अपने लिए करते हुए दिखाई दे रहे हैं। वो कुछ पोइट्री हो सकती है, बुक रीडिंग हो सकती है, आ, कुछ आर्ट गैलरी में भी आप जा सकते हैं, कुछ भी क्रिएटिव वहाँ आप थोड़ा टाइम दिसंबर महीने में ज़रूर स्पेंड करेंगे। कुछ क्रिएटिव आप क्रिएट भी कर सकते हैं अपने हाथ से और अपने लिए जैसे बताया कोई रेजोल्यूशन लेके अपने आप को भी बेटर कर सकते हैं। कुछ लोगों के लिए ट्रैवलिंग का ये मंथ रहेगा, दिसंबर में आपको ट्रैवलिंग करनी पड़ सकती है और ट्रैवलिंग आपके लिए फ्रूटफुल होगी। लेकिन ट्रैवलिंग मुझे लग रहा है कि एकदम से होगी, आप ऐसा नहीं है कि आपने बहुत सोचा हुआ है कि मुझे ट्रैवल करना है, अचानक से ट्रैवलिंग आपके पास आएगी, फिर उसका प्लान रुक जाएगा, फिर वो प्लान बन जाएगा, ऐसा कुछ दिखाई दे रहा है। लेकिन ट्रैवलिंग कुछ लोगों के लिए इस मंथ में ज़रूर है। कोई क्वेश्चन कुछ लोगों को परेशान किए हुए है, कोई मन आ, किसी चीज़ में उलझा हुआ है, तो वो भी उसका आंसर आपको मिलता दिखाई दे रहा है, जिस वजह से मुझे लग रहा है आपका मन जो है वो बहुत ज़्यादा परेशान है, जबकि आ, सामने वाले की भी गलती नहीं है, आपकी भी गलती नहीं है, लेकिन फिर भी आपका मन जो है परेशान हो रहा है, किसी चीज़ से चुभ रही है उनकी बात, तो वो जो है उसको भी आप ठीक कर पाओगे। कुछ लोग फ्रेंड्स के साथ पार्टी करते दिखाई दे रहे हैं, अच्छा समय आप व्यतीत करते हुए दिखाई दे रहे हैं, that is really good. Academics की बात करूँ तो कुछ लोग पढ़ाई में जैसे म्यूजियम वगैरह जाते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं, या कुछ अगर आप कोई कलेक्टर हैं जैसे स्टैम्प कलेक्टर हैं या करेंसी कलेक्टर हैं, या आप पुरानी चीज़ों की कलेक्शन करते हैं या उससे कनेक्टेड आपका कोई एग्जॉटिक आर्ट वगैरह से कनेक्टेड आपका आ, कुछ ऐसा या एक्सपोर्ट इंपोर्ट से कनेक्टेड आपका कुछ बिजनेस है या काम है तो उसमें लाभ ज़रूर होगा और कुछ लोगों की कलेक्शन बढ़ती हुई मुझे दिखाई दे रही है। आपको बहुत नई नई चीज़ देखने को मिलेगी या हो सकता है आप किसी और के घर जाएं और उनके यहाँ कुछ अलग ही आपको कुछ देखने को मिले जिससे आपको बहुत ज़्यादा मोटिवेशन फील होगा। और अगर एक्सपोर्ट इंपोर्ट में है तो कलेक्शन बढ़ेगी या कलेक्शन करते हैं तो कलेक्शन आपकी इस महीने ज़रूर बढ़ेगी। हेल्थ की बात करें तो ऐसी मेजर कोई हेल्थ की प्रॉब्लम नहीं दिख रही है, केवल बस थोड़ी एसिडिटी की प्रॉब्लम, थोड़ी गैस्ट्रिक प्रॉब्लम आपको हो सकती है, वरना ऐसी कोई मेजर हेल्थ इशू इस महीने में नहीं होगी। ओवरऑल बात करें तो अच्छा समय है आपके लिए और दिसंबर का महीना आपके लिए जाते जाते 2023 आपको कोई अच्छी खबर ज़रूर देके जाएगा और कोई चेंज आपकी लाइफ में ज़रूर लाएगा। कृपा से राशिफल का फल भी बदल जाता है, तो आपको भगवान की कृपा मिलती रहे, संतों की कृपा मिलती रहे, अपने गुरुदेव की कृपा मिलती रहे, ऐसा आशीर्वाद देती हूँ। खूब सारी नववर्ष की शुभकामनाएं अभी से ही दे रही हूँ। जय शनिदेव, जय श्री कृष्ण।